तो I hope आप लोगों ने सॉल्व किया क्वेश्चन, ठीक है। तो देखते हैं, देखो सो आर्क लेंथ आपको दे रखी है, arc length voltage characteristic V is equals to 20 plus 4 L A, and arc length in welding process changes from 4 millimeter to 6 millimeter and corresponding power source current, current जो आपका changes from 450 to 550। Okay, तो आपको निकालना है open circuit voltage and short circuit current, है ना, ये निकालना है आपको। अब ध्यान से देखो, सी जो आर्क कैरेक्टरिस्टिक का रिलेशन है वो कैसा है, लेंथ के साथ में, आर्क लेंथ के साथ में क्या है, लीनियर। तो जैसे जैसे आपका आर्क लेंथ बढ़ेगा, जैसे जैसे आपका आर्क लेंथ बढ़ता है, 4 मिलीमीटर से 6 मिलीमीटर हुआ ना, तो जैसे जैसे आपका आर्क लेंथ इंक्रीज हुआ तो क्या लगता है आपको वी ए बढ़ेगा घटेगा, बढ़ेगा। ओके, तो वी ए इंक्रीज हो रहा है, है ना, is that clear. और उसके कोरस्पॉन्डिंग, उसके कोरस्पॉन्डिंग जो है आपका कोरस्पॉन्डिंगली जो power source current changes from 450 to 550। अब देखो ये कौन सा प्रोसेस, कौन सा है आपका, कौन, कांस्टेंट लीनियर है ना, तो मतलब कांस्टेंट वोल्टेज है, इसका मतलब इसका कैरेक्टरिस्टिक ऐसे आएगा, मतलब कौन सा ट्रांसफार्मर का, है ना, ट्रांसफार्मर का कैरेक्टरिस्टिक इस प्रकार आएगा, सही बात है, ठीक है। So this is the curve for V A, ये तो है वी ए और ये किसका कर्व है, वी टी का, है ना, ठीक है। तो जहां पर वी और वी टी बराबर का वो होता है ऑप्टिमम पावर, है ना, वहां पर हमें क्या मिलता है, स्टेबल आर्क। ओके, तो कैसे निकालेंगे, समझ आ रहे हैं, कैसे निकालें बताओ। देखो यहाँ पर दो, दो अननोन है, तो हमें दो इक्वेशन चाहिए, सिंपल फंडा है, दो इक्वेशन चाहिए ना हमें। अब यहाँ पर जो आपका I T है, I T आपका 450 से 550 हो रहा है, तो आप एक काम करो, इक्वेशन लिखो इसकी, वी और आई में इक्वेशन लिख सकते हो, जो लीनियर फॉर्म ऑफ इक्वेशन है, this one, this one, okay. So V T upon V A plus I T upon I A, या फिर वी ए लिख दो चाहे वी ओ सी लिखो, open circuit voltage plus I T upon I S C short circuit current, है ना, short circuit current equals to 1, यही ना इक्वेशन। अब यहाँ पर ओ सी, वी ओ सी और I S C अपने लिए अननोन है, ठीक है, राइट। तो इस तरीके से इक्वेशन लिखी जा सकती है, है ना। अब आप जानते हैं अच्छे से, अच्छे से आप जानते हैं कि।